तो दोस्तों, हमने प्रीवियस वीडियो में भी देखा कि जब हम फेसबुक पर ऐड लगाने के लिए जाते हैं तो फेसबुक पहली चीज़ जो आपसे रिक्वायर करता है वो मार्केटिंग campaign objective है। तो अब आपके ऐड के लिए कौन सा मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव होगा, तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में कि अगर आप अपनी एड्स को मोस्ट इफेक्टिव बनाना चाहते हैं तो आपको कौन सा ऑब्जेक्टिव सेलेक्ट करना चाहिए। तो इस तरह से आपने अपनी आईडी को लॉगिन किया, क्रिएट पे क्लिक किया, आप एड्स पे गए, तो इस तरह से आपको फेसबुक डैशबोर्ड पर ये ऑब्जेक्टिव शो हो रहे होंगे। अब Facebook campaign objective को तीन सेगमेंट्स में डिवाइड किया हुआ है फेसबुक ने, अवेयरनेस, कंसिडरेशन एंड कन्वर्जन। तो सबसे पहले देख लेते हैं अवेयरनेस क्या चीज़ है। अवेयरनेस में बेसिकली कि अगर आप कोई न्यू ब्रांड है या ऑलरेडी एग्जिस्टिंग ब्रांड है और कोई न्यू प्रोडक्ट लॉन्च कर रहे हैं, तो अवेयरनेस में से आप ब्रांड अवेयरनेस या रीच को किसी को चूज कर सकते हैं। Let's say कि अगर आप चाहते हैं कि लोग जो है आपके ब्रांड के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानें और मोस्ट लाइकली कि आपके फेसबुक पेज को लाइक करें या आपकी पोस्ट को लाइक करें, तो आप ब्रांड अवेयरनेस को चूज कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी टारगेट ऑडियंस में ज़्यादा से ज़्यादा जो है लोग हैं आपकी पोस्ट को देखें, तो आप रीच को सिलेक्ट कर सकते हैं। आपको इन दोनों की एक और चीज़ बता देता हूं कि ब्रांड अवेयरनेस में फॉर एग्जांपल अगर आप एक ऐड लगाते हैं तो आप ये चीज़ कंट्रोल नहीं कर सकते कि एक शख्स आपकी कितनी दफ़ा ऐड देखे। हो सकता है आप एक ही शख्स जो है आपकी ऐड जो है पंद्रह दफ़ा बीस दफ़ा देखे और एक शख्स जो है वो आठ दस दफ़ा देखे। लेकिन रीच ऑब्जेक्टिव के अंदर आप इस चीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें आप प्री डिफाइन कर सकते हैं कि आपकी एक ऐड जो है एक शख्स पांच दफ़ा देखे, तो इस तरह से आप रीच ऑब्जेक्टिव के अंदर डिफाइन कर सकते हैं चीज़। The second one is consideration. Consideration के अंदर जो सबसे पहली चीज़ है वो है ट्रैफिक। जब आप चाहते होंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा जो लोग हैं आपके किसी दूसरे प्लेटफॉर्म पर लैंड करें, किसी वेबसाइट पर लैंड करें, तो आप ट्रैफिक को सिलेक्ट करेंगे। बेसिकली जब आप ऐड लगाने लगते हैं तो आप उस वेबसाइट का यूआरएल जो है ऐड के साथ पेस्ट करते हैं। तो जब भी कोई शख्स वो ऐड देखता है और उस ऐड को क्लिक करता है तो आपके लैंडिंग पेज पर आ जाता है। आपने क्या मेक श्योर करना है कि जो भी लैंडिंग पेज आप यूज कर रहे हैं वो जल्दी लोड हो जाता हो, वो लोडिंग पर इतना टाइम ना लगाए कि यूजर जो है अपना इंटरेस्ट लूज कर बैठे। और दूसरी चीज कि वो लैंडिंग पेज इतना अट्रैक्टिव होना चाहिए कि वो यूजर को अच्छा लगे। Second option we have is engagement. जब आप एंगेजमेंट पे क्लिक करेंगे तो आप यहां नीचे देखेंगे कि आपके पास तीन ऑप्शन है। पहली ऑप्शन है पोस्ट एंगेजमेंट, कि अगर आप चाहते हैं कि आपने जो पोस्ट की है वो ज्यादा से ज्यादा लोग उसको लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोग उस पर कमेंट करें और उसको शेयर करें, तो आप पोस्ट एंगेजमेंट को क्लिक करेंगे। और अगर आप चाहते हैं कि उस ऐड को देखने के बाद ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपका पेज लाइक करें, तो जब आप पेज लाइक पर क्लिक करेंगे तो आपकी ऐड के साथ लाइक पेज का बटन आ जाएगा और डायरेक्टली लोग जो हैं पेज लाइक कर सकते हैं। इस तरह आप ज़्यादा से ज़्यादा पेज लाइक्स हासिल कर सकते हैं। The third option is इवेंट रिस्पॉन्सेज, कि अगर आप किसी इवेंट की मार्केटिंग कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपका जो इवेंट है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शो हो और जो लोग इंटरेस्टेड हों वो गोइंग पर क्लिक कर सकें, तो आप इवेंट रिस्पॉन्सेज को क्लिक कर सकते हैं। Third option we have is app installs. अगर आप किसी ऐप की मार्केटिंग कर रहे हैं तो ये एक ज़बरदस्त टूल है कि आप ऐप इंस्टॉल के ऑब्जेक्टिव को सिलेक्ट करें। तो जब भी कोई शख्स उस ऐड को क्लिक करेगा तो सीधा जो है वो ऐप स्टोर या प्ले स्टोर पर लैंड कर जाएगा और उस ऐप को इंस्टॉल कर लेगा। तो हमेशा ऐप्स के एडवर्टाइजमेंट के लिए आप ऐप इंस्टॉल्स को क्लिक करें। उसके बाद है वीडियो व्यूज़। अगर आप कोई एंटरटेनर हैं, सिंगर हैं और आप चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है आपकी वीडियो को देखें, उसके साथ एंगेज हों, तो आप वीडियो व्यूज़ को क्लिक करें। उसके बाद एक ऑप्शन है लीड जनरेशन। लीड जनरेशन आप तब यूज़ करते हैं जब आपने कस्टमर डेटाबेस बनाना हो। बेसिकली आप यूज़र से उसका नेम, नंबर और ईमेल आईडी कलेक्ट करना चाहते हो तो आप लीड जनरेशन पर क्लिक करेंगे। तो जब आप ऐड लगाएंगे तो जब भी कोई शख्स उस ऐड पे क्लिक करेगा तो एक पेज उसके सामने फ़ौरन पॉपअप हो जाएगा और उस पर नेम, ईमेल आईडी की ऑप्शन लिखी होगी और वो ऑलरेडी लिखा हुआ होगा क्योंकि फेसबुक के पास आपका नाम, नंबर और ईमेल होती है। उस यूज़र को सिर्फ सबमिट पर क्लिक करना होगा और जिसने ऐड लगाई है उसके पास ये डेटाबेस कलेक्ट होने लग जाएगी। उसके बाद ऑप्शन है मैसेजेस की। तो जब भी हम एग्जिस्टिंग कस्टमर्स को ऐड शो करेंगे और उनको एनकरेज कर रहे होंगे कि वो हमें मैसेज करें या व्हाट्सएप पर कांटेक्ट करें, तो हम जो है मैसेजेस की ऑप्शन को क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे पास सेक्शन है कन्वर्जन का। अब कन्वर्जन के अंदर आप देखें सबसे पहली चीज़ है कन्वर्जन्स। ये आप कब सेलेक्ट करते हैं? अगर आपके पास कोई ऑलरेडी यूज़र डेटाबेस है नेम, ईमेल आईडी और नंबर्स की, तो आप उनको यूज़ करके उन लोगों को ऐड शो कर सकते हैं। अगर आपने कोई लीड जनरेशन से कोई डेटाबेस कलेक्ट की है तो उनको भी आप ऐड शो करवा सकते हैं। उसके बाद जो है आपके स्टोर विजिटर्स जो हैं, आपकी वेबसाइट पे जो विजिट करते हैं लोग जो है, उनको आप रीमार्केटिंग करने के लिए आप कन्वर्जन्स को यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद ऑप्शन है कैटलॉग सेल्स। अगर आप कोई ई कॉमर्स वेबसाइट है तो आपके पास प्रोडक्ट्स का कैटलॉग होगा और आप एक ऐड पर ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट्स को शो कर सकते हैं। और अगर आप ई कॉमर्स वेबसाइट हैं और आप प्रोडक्ट्स को एक ऐड में ज़्यादा से ज़्यादा शो करना चाहते हैं तो आप जो है कैटलॉग सेल्स को क्लिक करें। It's like an online window shopping. और लास्ट ऑप्शन हमारे पास है स्टोर ट्रैफिक। अगर आप कोई दुकान चला रहे हैं, कोई फ्रेंचाइज चला रहे हैं, कोई रेस्टोरेंट चला रहे हैं, कोई स्टोर चला रहे हैं, तो आप जो है स्टोर ट्रैफिक क्लिक कर सकते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं आपके स्टोर पर आएँ फिजिकली। तो इसमें बेसिकली आप जब ऐड लगाते हैं तो जो भी आपका स्टोर या फ्रेंचाइज या रेस्टोरेंट है, आप उसको पिन पॉइंट कर देते हैं लोकेशन को और सिलेक्ट कर लेते हैं कि कितने किलोमीटर के रेडियस पे जो है लोगों को ऐड शो हो। तो ये एक अच्छी ऑप्शन है उन लोगों के लिए जो कि रेस्टोरेंट चला रहे हैं, वो स्टोर ट्रैफिक को क्लिक करके अपनी मार्केटिंग कर सकते हैं। लास्ट में एक और चीज़ क्लियर करना चाहूँगा आपको कि हो सकता है जब आप Facebook Marketing स्टार्ट करें तो जो है लेआउट थोड़ा डिफरेंट हो या campaign objective थोड़े से बदल गए हों, और क्योंकि फेसबुक ने ऑलरेडी जो है एक न्यू फेसबुक के नाम से जो है एक वर्जन निकाल भी दिया है, अगर आप उसको क्लिक करेंगे तो लेआउट थोड़ा डिफरेंट मिलेगा, लेकिन जो मेन कॉन्सेप्ट्स हैं वो टोटली सेम है। इस वीडियो के बाद आप उस पर भी जो है Facebook Marketing कर सकते हैं। बाद में जो है उस लेआउट पर भी जो है मार्केटिंग करके आपको दिखाऊंगा, लेकिन मैं फिर से बता रहा हूं कि कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो सेम रहेंगे और इस वीडियो के बाद आपको ऑब्जेक्टिव डिसाइड करने में मसला नहीं आएगा। तो इस वीडियो में हमने डिफरेंट मार्केटिंग campaign objectives को सीखा इन डिटेल, और अगर आपको वीडियो से फ़ायदा हो रहा है तो do like the video, comment करें और इस वीडियो को दूसरों के साथ शेयर करें। Thank you so much for watching.